हेलो दोस्तों वोल्कम टू ट्रेवल विदाई शुमहता तो आज की जो वीडियो होने वाली है बुल्गारिया कंट्री के उपर हम बात करने वाले हैं बुल्गारिया कंट्री के लिए वर्क पर्मिट की वेकिंसी अभी निकली हुई है कौन से इजेंसी है सर्विस चार्ज कि आपके पास थोड़ी बहुत सेविंग्स वगर है तो वीडियो स्टाड करने से पहले मैं आपको बता दो अगर आपने अभी तक मेरा वाट्साप और टेलिग्राम ग्रूप जॉइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है कामेंट बॉक्स में भी देदि करेंगे तो आपको पोस्ट देख रही होगी वर्क इन बुल्गारिया पूरा साइड में आपको ठेक है और सबसे चीपत सारी में मेल फीमेल फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं जन्र वरकर मेल फीमेल चाहिए इसमें फ्रेशर चल जाएंगे एक्सपीरेंस वाले भी चल जाएंगे सेकेंड वरकेंशी यह वेटर में इसमें अप्लाई आपकर सकते हैं इसके बाद फोट्वेकनिसि रूम एटेंडन की जो जो इसमें फीमेल चाहिए और इसमें थोड़ा बहुत एक्सपीरेंस अगर आपके पास हो तो काफी अच्छा रहेगा ठीक है जी थोड़ा experience मैं recommend करूंगा कि experience आपके पास होना चाहिए कम से कम एक दो साल का experience हो as a room attendant ठीक है जी तो यह हो गई vacancy age under 45 लिखा है पच्चे साल से लेकिए अगर 45 साल आपकी age है basic communication आपकी सही English पर ठीक ठाक है और experience है नहीं है फ्रेश हो तो भी apply आप कर सकते हो over time आपको दिया जाएगा salary जो दे रहे हैं 600 euro to 1000 euro तक salaries दी जा रही है आपको so salary अच्छी है अराम से आप up to 80-85,000 कमा सकते हैं प्लस OT के साथ एक लाग रुपे बनेंगे basic 80,000 minimum आपकी बननी बननी है अगर आप महनती है तो ठीक है जी accommodation provided रहेगा food by candidate रहेगा food आप करेगा ठीक है 25 से लेकिए 45 सा की age limit accept करेंगे बागी overtime available एक communication आपकी English में होनी चाहिए Master Academy इंडिया ने डाला हुआ है और आप apply कर सकते हैं बुल्गारिया country के लिए सब कुछ मैंने आपको बता दिया इनकी mail id नंबर सारा चीसे आपको स्क्रीन पर दिख रही है आप इनसे आराम से contact कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अच्छी consultancy है और आम से आप minimum salary जो अब यह दे रहे हैं 50,000 minimum दे रहे हैं विदाओ टोटी maximum 8085 दे रहे हैं तो वहां से आप pollen जा सकती हो एक साल के बाद तो यह सब चीज़ें मैं शेयर कर दूँगा अपडेट कुछ भी रहती है बाकी यह post है जो मैं आपको पढ़के बता रहा हूं साइड में दिख रहे हैं यह है वेकेंसी साइड में दिखा दे रहा हूं यह देख लो यह वेकेंसी है वर्क इन बुल्गारिया मास्टर सकेडमी इंडिया में डाला हुआ है आप इनकी मेल आईडी बताता हूं कॉंटर नमबर फिस सर्विस चार्ज भी आपके साथ चीज़ा गरूँगा इमेल आईडी बता देता हूं मोबाइल नमबर है प्लस नाइन वन आपको लगाना है इंडिया वाला 9061049950 इंडिया का सेकेंड कॉंटक नमबर यू एई यूनाइट अरब एमिरेट्स का ठीक है यू एई का तो दुबाइ का है यह प्लस 971 कंट्री कोड मोबाइल नमबर 503253529 ठीक है बागी इंकी इं अब हम बात करते में चीज् sonarvist package की बात करूं एचे लिमेट बता यूदि पच्शिस से 45 गंप कर बहुत है ड्रकुत लोग कोशें ये करते हैं किट्ना हो सकता है में चीज्छ तो तो सर्विस चार्ज की अगर मैं अभी बात करूं कि इसमें कितनी आपकी कॉस्टिंग आ सकती है तो हम मैं आपको पहले शेयर कर देता हूं इसमें जो खर्चा आपका लगबाग आएगा साढ़े तीन लाग रुपे जिंसी समय मांगरी में तो सर्विशा जो लेंगे आपसे 3.5 लाग सम्धिंग साढ़े तीन लाग आपसे लेंगे प्लस आपकी टिकेट रहेगी जो की सोफिया के लिए बुल्गारिया के लिए अगर आप जाती हो न्यू डेली या मुंबई से तो शैनेगर कंट्री रिकमेंड नहीं करेंगे वाया आप दुबई जाओ आप टिकेट से अपनी कराओ वाया दुबई कराना हमेशा ठीके फ्लाइड दुबई भी जाती है बुल्गारिया एरलाइन की बात करो फ्लाइड दुबई तो न्यू डेली मुंबई से आपके लिए क बहुत जाओगे इंडिया से और कुछ इसमें काटेगरी से जैसे कि जर्नर वरकर या फिर किचेन हेलपार जो भी जिसमें एक्स्पीरेंस नहीं चाहिए उसमें आपका इंटर्वियू नहीं होगा सबसे बड़ी बात है बेसिक इंगलिश आती हो कोई इंटर्वियू नहीं कोई हाई इंगलिश नहीं कोई एजूकेशन नहीं आपके पासपोर्ट हो आपकी एज एलिजबिल्टी हो इसी एनार हो इसी आर के लिए बात कर लें एक बार आप एकसेप्ट होगा कि नहीं तो आप अराम से जा सकते हैं और बस एज में मैटर करती है और सर्विस चार्ज बहुत ज्यादा नहीं है सर्विस चार्ज राइट नाओ इस ओके मान के चलो कि लेस है ठीक ठाक है मतलब बहुत हाई सर्विस चार्ज नहीं है ठीक है तो आप अराम से अगए साड़े तीन लाग का बजट है तो आप अपलाई करो क्योंकि 50,000 आप टिकेट का आराम से अरे होना चाहिए मिनिममम 3 लाग तो आपके पास हो देन यू कैन अपलाई ठीक है तब आप अपलाई करो इन वेकेंस के लिए तो अच्छा है जिनका मतलब टोटल चार तक का एक्सपेंस हो जाएंगे तो आप अराम से पैसे अपने थोड़े बहुत सेव कर सकते हो तो यह थी आज की वीडियो बुलगारिया के लिए जिनका 3-4 लाग का बजेट है वो बुलगारिया यॉर्प सेटल हो सकते हैं दो साल का वर्क पर्मिट है एक्सेंड होगा और कुछ कंपनी यह मतलब कुछ कंपनी ऐसा कह रही है और एजनसी भी बोल रही है कि वह आगे आपको पॉल बुलगारिया अच्छी डेस्टिनेशन है अस्ती हजार से एक लाग रुपे पर मन्त कमाओ और फ्रेशर्स के लिए अच्छा है जो 25 साल के हैं 12 करा है या 10 कर रखा है बेसिक इंगलिश चिठा के इंटर्वी दे सकते हैं तो ठीक है यह इंटर्वी वैसे भी नहीं होने है म यह बहुत अच्छी चीज़ है और रिजेक्शन नहीं है 98% का सक्सेस रेट है बुलगारिया का इस समय रिजेक्शन रेट इस वेरी लो राइट नो ओके तो 98% है अगर आप 10 लोग अप्लाई कर रहे हो तो आठ के वीज़े तो मिनिममम नौ के वीज़े इतने आने है आठ लोग आप मान के चलो 100 में से 97-98 है 10 में से आप 97-98 मान के चलो तो आठ एक तो रिजेक्शन तो हर कंट्री एक यह तो मैक्सिमम तो बहुत अच्छी उपरचिनोटी है मतलब आप जाओगे यह कंफर्म है अगर आपके फाइलिंग हो जाती वाग परमिट आ जाता तो ऑफले जमान से बहुत है ठीक है तो यह थी आज की वीडियो बुल्गारिया कंट्री के उपर जो भी यॉरप जाना चाहते हैं मास्टेर्स अकैडमी के तुरू ट्रस्टेड कंसल्टेंसी कोई डॉट वाली बात नहीं सर्विस चार्ज इसका थोड़ा कम था इसलिए मैंने आपसे डिसकस किया अधर्वाइस ज्यादा होता तो मैं कभी नहीं बोलता पड़ यह ठीक सर्विस चार्ज है साढ़े तीन लाग रुप है प्लस आपकी टिकेट आपकी रहेगी एजिंसी 3.5 चार्ज कर रही है 3.5 चार्ज कर रही है तो मैंने सर्विस चार्ज कर दिया बहुत लो बहुत परशान है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं मेरा तीन का बज़ट है चार का बज़ट है आप मुझे बताओ तो उनके लिए इस इस अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें बाई-बाई-वाई-वीडियो देखते रहें और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सो मिलते हैं नेक्च वीडियो में I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी helpful रहे होगी आपके लिए so bye take care चाहिन